Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो टॉपिक चल रहा है हमारा वेव। आज हम वेव का थर्ड लेक्चर यहाँ पर कंटिन्यू करने जा रहे हैं और आज जो हमको वेव में पढ़ना है वो हमको पढ़ना है लाप्लास करेक्शन, ठीक है ना। कल मैंने आपको वेव के फॉर्मूले के बारे में आपको बता दिया था कि वेव की, वेव की जो स्पीड का फॉर्मूला था वो आ गया था पी बाई रो। कितना आ गया था? पी बाई रो। और आज हम, हाँ, under root P by rho, ये देखा आपने कल फार्मूला। और इस फॉर्मूले से जो वेव की स्पीड निकाली गई है वो है 280 मीटर पर सेकेंड। कितनी आई है? 280 मीटर पर सेकेंड। सो आई होप आपको ये सब कुछ क्लियर हो चुका होगा। अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं, इधर रखा है सब आपका। अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं दोस्तों, use the formula V equals to gamma P by rho. अब ये गामा पी बाई रो तो मैंने आपको पढ़ाया नहीं है, तो उसके लिए मेरे को आपको बताना पड़ेगा लाप्लास करेक्शन। क्या बताना पड़ेगा?
Laplace
लाप्लास करेक्शन। तो आज की क्लास में हम लाप्लास करेक्शन पढ़ने वाले हैं कि लाप्लास ने कैसे करेक्टिफाइड किया न्यूटन्स के फॉर्मूले को। तो कल मैंने आपको पढ़ाया था जो फॉर्मूला था velocity speed of sound in air is equals to under root P upon rho, है ना। पी मतलब प्रेशर एंड रो मतलब डेंसिटी। यहाँ इस फॉर्मूले को बनाते समय न्यूटन साहब ने यह बताया कि जो प्रोपोगेशन ऑफ साउंड है, प्रोपोगेशन ऑफ साउंड है वो एक आइसोथर्मल प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है भाई?
isothermal
आइसोथर्मल प्रोसेस है, ये बताया था न्यूटन साहब ने, बताया था कि propagation of sound isothermal process है। परंतु लाप्लास आते हैं और लाप्लास इस सिचुएशन को करेक्टिफाइड करते हैं, फिर से कहते हैं कि जो साउंड का प्रोपोगेशन है वो आइसोथर्मल नहीं है, रेदर वो एडियाबैटिक प्रोसेस है। कौन सी प्रोसेस है?
adiabatic
एडियाबैटिक। ये कह रहे थे कि टेम्परेचर कांस्टेंट है, मतलब change in temperature equal to zero. इन्होंने कहा नहीं, टेम्परेचर कांस्टेंट नहीं है, इन्होंने कहा हीट कांस्टेंट है, मतलब change in heat equal to zero. तो आइए आगे पढ़ते हैं Laplace correction. Laplace suggested that sound wave travel under adiabatic condition. ये देखिए, because when sound wave travel in air, change in volume and pressure takes place. बिल्कुल सही बात है भाई, जब साउंड वेव ट्रेवल करती है तो प्रेशर चेंज होता है और वॉल्यूम चेंज होता है, बिल्कुल सही बात है। Air is a bad conductor of heat. Air क्या है? हीट का बैड कंडक्टर। अब भैया जब हीट का कोई बैड कंडक्टर होगा तो वो हीट को ट्रांसफर नहीं करेगा, हीट को ट्रांसफर नहीं करेगा मतलब पीवी क्या होगा? कांस्टेंट होगा। पीवी क्या होगा? कांस्टेंट होगा। ओके, तो पीवी इक्वल टू कांस्टेंट हो जाएगा, है ना। P into V equal to constant. एक मिनट, हीट का बैड कंडक्टर है, सॉरी हीट का बैड कंडक्टर है, यानी change in heat equal to zero, PV equal to constant नहीं, change in heat equal to zero. और change in heat equal to zero कौन सी प्रोसेस को दिखाता है? एडियाबैटिक प्रोसेस। थोड़ा सा फर्क आने वाला है।
क्या फर्क आने वाला है? जो आइसोथर्मल प्रोसेस थी कल delta T equal to zero, उसका जो फंक्शन था वो था PV equal to constant, PV equal to, और एडियाबैटिक कांस्टेंट, एडियाबैटिक प्रोसेस का फंक्शन होता है पीवी की power gamma equal to constant. याद आ गया आपको लोगों को? जब मैंने आपको थर्मोडायनेमिक्स में आइसोथर्मल प्रोसेस पढ़ाई थी तब मैंने आपको बताया था कि भैया आइसोथर्मल में PV equal to constant and adiabatic में पीवी की power gamma equal to constant, जहां gamma equal to CP by CV, याद है ना, gamma equal to CP by CV. अब आइए भाई साहब, तो हम करते हैं इसका डिफरेंशिएशन। बोले तो डेल्टा, डेल्टा पी वी की power gamma equal to delta of constant, delta of constant, P V की पावर गामा लगाइए rule, first function into second function का डिफरेंशिएशन, पी बाहर डिफरेंशिएशन ऑफ we की पावर गामा प्लस we की पावर गामा बाहर इंटू डिफरेंशिएशन ऑफ प्रेशर, बोलिए सुनो delta P, clear, equal to constant का डिफरेंशिएशन कितना होता है जीरो, पी इंटू वी की पावर गामा, आपने पढ़ा होगा formula, d by d x of x की पावर एन होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा गामा we की power gamma minus one plus V की पावर गामा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा डेल्टा पी इक्वल टू कितना जीरो। हम क्या बना रहे हैं, हम बना रहे हैं बल्क मॉडुलस, ठीक है ना। हमको जो फॉर्मूला मिला है बनाने के लिए, आपको पता होना चाहिए, कल मैंने आपको बताया था फॉर्मूला कि जो सबसे पहले स्पीड ऑफ साउंड के लिए जो फॉर्मूला था वो ये था, elasticity, coefficient of elasticity by rho, okay, coefficient of elasticity upon कितना रो, ठीक है ना। तो हमको यहाँ पे ये बनाने की ज़रूरत है हमको, तो हम निकालने वाले हैं ये चीज़, ये हमको निकालना है V D P by D V, V D P by D V क्यों निकालना है? देखिए जो बल्क मॉडुलस होता है, जिसको आप के बोलते हैं, बल्क मॉडुलस इक्वल टू होता है change in pressure upon change in volume upon original volume. बोलिए याद है आप लोग को, change in volume upon original volume, ठीक है ना। अब तो इसमें हमको करना क्या पड़ेगा, हमको डेल्टा पी के नीचे डेल्टा वी अपॉन we लेकर के आना है। तो एक काम मैं करता हूं, देखिए पी इंटू गामा इंटू, इसको मैं वी की पावर गामा और वी की पावर माइनस वन लिख सकता हूं ना, इक्वल टू माइनस वी की पावर गामा और इंटू डेल्टा पी। वी की पावर गामा से वी की पावर गामा क्या हो गया, कैंसिल हो चुका है, ठीक है ना। हमें बनाना है डेल्टा पी, तो ये मेरे पास में एक मिनट <clears throat> डेल्टा वी की पावर गामा, हाँ एक चीज़ यहाँ पे छोटी है, जानते हैं क्या आप लोग, यहाँ पर first function into second function का differentiation P gamma, P gamma V की power gamma minus one into delta V, ये छूट गया था। समझ में आप लोग को कैसे आएगा ये डेल्टा we, clear हुआ कि नहीं हुआ भाई? अगर आपका पी का है तो देखिए जैसे first function into second function का डिफरेंशिएशन है तो पी बाहर हो गया है, अब वी की पावर गामा का किया तो पहले तो वी की पावर गामा का डिफरेंशिएशन किया, इंटू कितना आ गया डेल्टा वी, नहीं हुआ क्लियर क्या? चलिए, इसे नहीं क्लियर हुआ तो दूसरे तरीके से मैं आपको बताता हूँ। एनीवे कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसको मैं रफ कर देता हूँ यहाँ से। डेल्टा का ऑपरेशन थोड़ा सा नया रहता है आप लोगों के लिए, इसलिए आपको दिक्कत होती है, बट don't worry, मेरे पास एक दूसरा तरीका है, मैं उससे आपको समझा देता हूँ। चलिए ये देखिए, आपको क्या करना है, डिवीजन करना है d by D V P V की पावर गामा, ठीक है, अपना ऑर्डिनरी वाला सिंपल। यहाँ पे d by D V with respect to, यहाँ वी के रिस्पेक्ट में कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन, ठीक है। चलिए अब रूल लगाइए, first function, first function into differentiation of second function d by d V, V की power gamma plus second function into differentiation of what, d by d v first function, okay, equal to constant का डिफरेंशिएशन कितना, जीरो।
Yes sir.
अब आप देखिए क्या हो जाएगा ये, P into d by d V जो है d by D V, इसका v की पावर गामा, तो बोलेगा गामा v की power gamma minus one plus v की पावर गामा इंटू, इसको डी पी को अब लिख लीजिए आप डेल्टा पी, और डी वी को लिख लीजिए कितना, डेल्टा we equal to कितना, Cross multiply करके जीरो के साथ ले जाइए तो देखिए अब आपको समझ में आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा पी गामा we की power del gamma minus one, P gamma V की पावर गामा माइनस वन।
P zero.
अब डेल्टा we यहाँ जाएगा कि नहीं जाएगा बताइए, अब प्लस we की power gamma into delta P equal to कितना, बोलिए आएगा कि नहीं आएगा? यही मैं आपको बोल रहा था उस समय, कोई बात नहीं, आप लोगों ने ऐसे सीख लिया। अब मुझे क्या बनाना था, ये बनाना था, तो मैंने कहा था आपसे कि इसको यहाँ जान दीजिए, तो पी गामा we की पावर गामा और गामा की यहाँ पे ग-, वी की पावर माइनस वन, वी की power minus one, okay, delta V equal to minus, hmm, यहाँ पे वी की पावर गामा है, माइनस we की power gamma delta P, V की पावर गामा से वी की पावर गामा क्या हो गया, Cancel हो गया।
Cancel.
हमको क्या चाहिए एक बार मैं फिर बोलूँगा, delta P upon delta V by original volume. तो डेल्टा पी तो है हमारे पास, बोलिए यस और नो, ये <clears throat> और हमें चाहिए है we by delta V, तो आ जाएगा, ये भी आ जाएगा।
Delta V आ जाएगा।
तो ये देखिए यहाँ पे ये डेल्टा we नीचे आ जाएगा, ये वाला आ जाएगा ना बच्चों, डेल्टा we यहाँ पे आ जाएगा।
आ जाएगा।
यहाँ पर क्या बच गया, पी बच गया, यहाँ पे गामा बच गया, और वी की पावर माइनस वन मतलब अपॉन में we, Okay, चलो पी बच गया, वी तो चला चुका है, equal to delta P by delta V और साथ ही माइनस साइन, क्लियर हो गया।
पी गामा और we yes sir.
अब एक काम करता हूँ मैं, ये जो वी है इसको मैं ऊपर भेज देता हूँ, तो पी गामा Okay, P into गामा, भाई गामा तो ये वाला बैठा हुआ है ना, तो पी, हाँ नहीं गामा नहीं भेज रहा हूँ अभी, इस वी को ऊपर भेज रहा हूँ, तो minus delta P upon delta V into कितना है वी, क्लियर है।
gamma कैसे आया सर? तो ये गामा क्यों भेजा? Yes.
इस वी को मैं सबसे नीचे लगा सकता हूँ, तो P gamma is equals to delta P minus का डेल्टा पी और delta V upon V, clear, क्योंकि जो सबसे ऊपर जा सकता है वो सबसे नीचे रहा होगा। अब ये माइनस साइन को यहाँ ले आइए क्योंकि चेंज इन वॉल्यूम यहाँ पे फिट होता है, क्लियर। तो अब ये हमारे पास क्या बन चुका है, this is what, this is bulk modulus. ये क्या है अपने पास, bulk modulus, coefficient of elasticity या जिसको हम बल्क मॉडुलस कहते हैं। तो जो फॉर्मूला आपने देखा था velocity speed of sound is equal to, है ना, क्या था, under root E coefficient of elasticity divided by rho, divided by rho. तो ये अपने पास में क्या बन चुका है, coefficient of elasticity E, and E कितना आया है, रो, गामा पी कितना आया है, गामा पी। तो V sound is equals to under root gamma P upon rho, समझ में आ गया। तो V sound is equals to gamma P by rho, ये देख लीजिए जी। ओके, अब एयर जो होती है, एयर को, एयर डायटोमिक गैस है, डायटोमिक इसके लिए गैस के लिए गामा कितना होता है, 1.4, ठीक है ना, <clears throat> ठीक है ना। तो लाप्लास से यहाँ पे आपके पास गामा की वैल्यू कितनी होती है, 1.4, ठीक है, क्लियर हो गया। आपको अलग-अलग गामा निकलवाए थे मैंने, monoatomic, diatomic, polyatomic gases, so polyatomic sorry, तो पॉलीएटॉमिक गैस के लिए यहाँ पे गामा कितनी होती है, 1.4, तो आपने यहाँ पे 1.4 रख दिया गामा की वैल्यू और साथ में 280 वैल्यू रख दी, तो गामा 1.4 इंटू 280 का मल्टीप्लाई होकर के कितना आ गया, 331.3, मतलब जो वैल्यू आ रही है हमारी स्पीड ऑफ साउंड की जो करेक्ट वैल्यू है वो 331 अपॉन 331.3। ये कहलाता है लाप्लास करेक्शन। क्या कहलाता है ये, लाप्लास करेक्शन।
लाप्लास
आई बात समझ में? चलिए, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला डिस्कस कर लिया हमने। Next question number 6, use the formula V is equal to gamma P by rho to explain why the speed of sound in air is independent of pressure, increase with temperature, increase with humidity. आपको बताना है कि क्यों जो स्पीड ऑफ साउंड है वो इंडिपेंडेंट ऑन प्रेशर है। अब आप कहेंगे कि सर ये तो हमें डिपेंडेंट ऑन प्रेशर दिख रही है। आपसे कोई भी पूछेगा कि V speed is equals to कितना होता, तो आप कहेंगे गामा पी बाई रो, ठीक है ना। तो आपसे पूछा जाएगा कि बताइए कि अगर आप प्रेशर को बढ़ाएँगे तो स्पीड बढ़ेगी कि घटेगी। तो प्रेशर को बढ़ाएँगे तो आप कहेंगे देखिए साफ साफ तो दिख रहा है ये प्रोपोर्शनल है, मतलब प्रेशर बढ़ाने पर साउंड की स्पीड भी क्या होगी, बढ़ेगी।
बढ़ेगी।
बट ये बिल्कुल गलत है। ये इसलिए गलत है कि अगर आप प्रेशर बढ़ाते हैं तो साथ-साथ मीडियम की डेंसिटी भी तो बढ़ती है। अगर आप किसी चीज़ का प्रेशर बढ़ाते हैं तो डेंसिटी भी तो उसी रेशो में बढ़ती है। मतलब अगर P दो गुना हो गया तो डेंसिटी भी कितनी हो गई, दो गुनी हो गई, तो रो भी दो गुना हो जाएगा। तो यदि आप नई स्पीड निकालेंगे वी एस डैश, तो गामा तो चलिए गामा रहेगा, मगर P को आपने टू पी कर दिया तो डेंसिटी भी कितनी हो गई, टू रो, टू से टू क्या हो गया, फिर से वापस वहीं पर आ गए।
समझ गए? तो याद रखिएगा प्रेशर के बढ़ाने से तो डेंसिटी बढ़ती है, बट डेंसिटी के बढ़ाने से प्रेशर नहीं बढ़ता। हाँ, अब आप प्रेशर बढ़ाएँगे तो डेंसिटी इंक्रीज होगी, क्योंकि प्रेशर बढ़ाने के लिए आपको डेंसिटी बढ़ानी पड़ेगी, मगर डेंसिटी बढ़ाने के लिए प्रेशर इंक्रीज नहीं होगा, ठीक है ना।
Yes.
इसलिए गैस की स्पीड प्रेशर पर डिपेंड नहीं करती है, क्योंकि प्रेशर बढ़ाओगे तो डेंसिटी अपने आप बढ़ जाएगी। तो पहली चीज़ तो ये है, it is,
pressure constant हो जाएगा ना।
it is independent on pressure, pressure constant नहीं हो जाएगा, दोनों ही बढ़ेंगे, ठीक है ना। सेकंड, इंक्रीज विद टेम्परेचर, और तीसरा है increase with humidity, increase with humidity. हमको तीनों पॉइंट यहाँ पे साबित करने हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे V is equal to gamma P by rho का इक्वेशन है, हम जानते हैं, हमारे पास भी है V is equal to under root gamma P by rho, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं कि पी वी इक्वल टू कितना होता है, R T, P V equal to R T. तो पी इक्वल टू कितना हो जाएगा बोलिए, R T upon V, R T upon V. तो यदि मैं यहाँ पे पुट कर दूँ तो V is equals to gamma R T upon V और साथ में कितना रो, ये सो नो, we into rho. अब आप जानते हैं we into rho क्या होता है, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम कितना होता है, mass, density into volume equal to mass या molecular weight of the gas, molecular weight of the gas. Kinetic theory में आपने पढ़ा था। So V is equals to gamma R T upon capital M, capital M. Clear हो गया। तो देखिए जो स्पीड ऑफ साउंड है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, टेम्परेचर पे। किस पे डिपेंड कर रहा है, Temperature पे।
Temperature.
क्लियर हो गया ना। तो देखिए in equation one P does not appear, इसमें क्या कहीं पर पी अपीयर हो रहा है, नहीं अपीयर हो रहा है, मतलब इसलिए ये independent of the pressure.
नहीं।
Okay, ये जो होता है प्रेशर पे डिपेंड नहीं करेगा। क्लियर हो गया। कांस्टेंट टेम्परेचर पे ये प्रेशर पे डिपेंड नहीं करेगा।
नहीं।
क्लियर हो गया।
Yes.
सो it is, है ना, P does not appear, so it speed is independent of pressure at constant temperature. Constant temperature पे ये प्रेशर पे डिपेंड नहीं करेगा। बोलो क्लियर हो गया, बन जाएगा ना।
यस।
तो यही आस में पूछा गया था कि टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो टेम्परेचर के इफेक्ट से आपका, है ना, टेम्परेचर के इफेक्ट से क्या हो जाएगा आपका, इसकी स्पीड तो बढ़ेगी मगर प्रेशर के इफेक्ट से स्पीड नहीं बढ़ेगी। क्लियर हो गया। अब दूसरी बात करते हैं, दूसरी बात करते हैं increase with humidity. Increase with humidity, humidity increase होने से डेंसिटी कम हो जाती है। अगर ह्यूमिडिटी बढ़ती है तो डेंसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो डेंसिटी कम होगी तो स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। क्लियर हो गया। फिर से मैं आप लोग को बता देता हूं कि फॉर्मूला जो हमारे पास स्पीड ऑफ साउंड का है, V speed of sound is equals to gamma P by rho. अगर आप ह्यूमिडिटी बढ़ाते हैं, ह्यूमिडिटी बढ़ा देते हैं। अगर आप ह्यूमिडिटी बढ़ा देते हैं जिसकी वजह से जो डेंसिटी होती है गैसेस की वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। गैस की डेंसिटी की बात कर रहा हूँ, सोचिए कैसे कम हो जाती है। देखिए ह्यूमिडिटी का मतलब होता है नमी आना। क्या आना?
नमी।
नमी आना। पहले गैस की डेंसिटी ये थी, पहले गैस की डेंसिटी ये थी, ये सब गैस के गैस मॉलिक्यूल हैं, बोलो हाँ है ना। अब ह्यूमिडिटी बढ़ गई तो पानी एब्जॉर्ब करके क्लाइमेट में आ गया, तो क्या हुआ, गैस के बीच में पानी भर गया। गैस के बीच में क्या हो गया, पानी भर गया, बोलो हाँ है ना। कभी बारिश के समय में फील की होगी, बड़ी गीली गीली हवा रहती है, मुलायम मुलायम टाइप की, है ना, बड़ी अच्छी भी लगती है।
हाँ
और वो शुरुआत में अच्छी लगती है, मगर जब ज़्यादा बारिश हो जाती है तो उसी से चिढ़ होने लगती है, समझ गए ना।
यस
जब पहली बारिश गर्मी की होती तो बड़ी अच्छी लगती है, आहा मज़ा आ गया, सुखद एकदम हवा, ठंडी ठंडी जब पहली बारिश होती है।
यस सर। और सर जब फायर ब्रिगेड वो ग्राउंड सींचता है तब पर भी वो लगता है।
हाँ यस, तो वही ह्यूमिड एयर हो जाती है बहुत ज़्यादा। तो ह्यूमिड एयर होने से वाटर वेपर घुस गई, तो एयर की एक्चुअल डेंसिटी क्या हो गई, कम, इससे स्पीड ऑफ साउंड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। समझ में आ गया ना, क्लियर हो गया। तो साउंड की स्पीड बढ़ जाती है। इसी समय बारिश के समय में जो ट्रेन होती ना, ट्रेन का हॉर्न बहुत दूर से सुनाई दिया जाता है। अगर ह्यूमिड एयर रहती है तो ट्रेन का जो हॉर्न होता है बारिश के समय में बहुत दूर दूर तक सुनाई देता है, क्योंकि स्पीड बढ़ जाती है साउंड की। क्लियर हो गया जी। तो ये हो गया हमारे पास, ये दस डेरिवेशन हमारा क्लियर हो गया। बोलिए कोई डाउट तो नहीं इसमें, है ना?
नीचे आ
सारे क्लियर कर दिए मैंने इसमें, सारे पॉइंट हो गए क्लियर।
नहीं, एक बचा इंक्रीज विद टेम्परेचर।
टेम्परेचर तो हो गया भाई, साफ दिख रहा ना, टेम्परेचर पर तो डायरेक्टली डिपेंड कर रही है। देखिए टेम्परेचर बढ़ाइए, यहाँ से वेलोसिटी बढ़ाइए, velocity is equal to gamma R T by M, molecular फॉर्मूले के टर्म्स में gamma R T upon M. तो फॉर अ गिवन गैस, अगर गैस का मास आपको फिक्स दिया गया है तो स्पीड ऑफ साउंड जो होगी टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल होगी। टेम्परेचर जितना ज़्यादा होगा साउंड की स्पीड उतनी ज़्यादा होगी। आई बात समझ में ना, क्लियर हो गया। टेम्परेचर जितना ज़्यादा होगा गैसेस का, साउंड की स्पीड उतनी ज़्यादा होगी। इसलिए ठंड के समय स्पीड कम होती है साउंड की, और गर्मी के समय क्या होती है, ज़्यादा। क्लियर हो गया, एनी प्रॉब्लम? चलिए तो ये हो गया। अब इसमें एक चीज़ और आ गई है, यहाँ पे देखिए बी पॉइंट है, if gamma R and M constant. क्यों कर दिया? क्योंकि भाई बाकी चीज़ों को ना बदलो तभी तो एक को बदल पाओगे, सबको साथ में नहीं बदल सकते हो। गामा आर एम को कांस्टेंट कर दोगे तो gamma is directly proportional to under root T, the velocity of the sound is directly proportional to the square root of the absolute temperature. Very important भाई, इस पे न्यूमेरिकल बनता है, है ना। V is directly proportional to T, clear हो गया। तो इस पे न्यूमेरिकल बनेगा V one upon V two is equals to under root T one upon T two, इस टाइप का न्यूमेरिकल बनेगा। दूसरा, विद, हाँ जी, with increase in temperature the speed of sound increases. From the formula ये देखिए, it is clear that V is inversely proportional to rho, yes और नो। और मैंने क्या बताया था, ह्यूमिड एयर की डेंसिटी क्या होती है, कम, तो स्पीड क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो the density of the humid air is less than the dry air, therefore increase in humidity the speed of the sound increases.
तो क्लियर है बच्चों आपको?
Yes sir.
The density of humid air जो होती है लेस होती है, जिसकी वजह से स्पीड साउंड की बढ़ जाती है। डन बच्चों। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन मैं करा रहा हूं, यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है आपको। Give difference between the progressive wave and stationary wave. ये थोड़ा सा क्वेश्चन की समझ जरूरी है क्योंकि एक एक दो दो नंबर वाले एकदम छोटे मोटे क्वेश्चन इससे आते रहते हैं। प्रोग्रेसिव वेव और स्टेशनरी वेव के बीच में difference. Progressive wave, these wave advance in medium with definite velocity. जो प्रोग्रेसिव वेव होती हैं वो एक फिक्स वेलोसिटी के साथ मीडियम में आगे की ओर चलती जाती हैं, कभी लौट के वापस नहीं आती हैं। तो ऐसी वेव को बोलते हैं कौन सी वेव? प्रोग्रेसिव वेव। कल मैंने आपको बताया था, इसका डेरिवेशन भी कराया था, है ना, A sine omega T minus K X, याद आ गया आपको? यस। तो कल मैंने इसका डेरिवेशन भी बताया था प्रोग्रेसिव वेव का विद डेफिनेट वेलोसिटी। अगला stationary wave. Stationary wave confined होती हैं, एक बाउंड्री के बीच में होती हैं। कल मैंने एग्जांपल दिया था कि आप कप में यदि गलती से टोस्ट आपका गिर जाता है तो उसमें जो बनती हैं वेव्स वो क्या होती हैं? Stationary waves. These waves remain stationary between the two boundaries in the medium. ये हमेशा दो बाउंड्री के बीच में बना करती हैं। ये वेव एडवांस करती हैं, ये दो बाउंड्री के बीच में बना करती हैं, ठीक है ना। ये देखिए, crest and trough are in transfer, crest and troughs in transverse progressive wave and centre of compression and rarefaction in longitudinal progressive wave occur alternatively and advance with a definite velocity. ये लिख तो इतना टफ रहा है, इनका कहना है कि इनमें क्रस्ट और ट्रफ आपको मिलते हैं और ये भी बढ़ते जाते हैं। जैसे इसका पहले ये मिला, फिर यहाँ पे मिलेगा, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे। इसी तरीके से क्रस्ट की जगह यहाँ पे कंप्रेशन चलता है, बोलिए हाँ, और फिर यहाँ पे क्या चलता है? रेयरफ्रैक्शन। क्या चलता है? रेयरफ्रैक्शन। मैंने जब आपको लॉन्गिट्यूडनल वेव बताया था तो मैंने कहा था ये कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शन की फॉर्म में आगे बढ़ा करती हैं और ये बढ़ते जाएंगे, ठीक है। Rarefaction in longitudinal progressive wave occur alternatively, एक के बाद एक, and advance with a definite velocity. बिल्कुल सही बात है, ये एक फिक्स वेलोसिटी जो कि स्पीड ऑफ साउंड है, स्पीड ऑफ वेव है, उससे ये बढ़ते रहेंगे आगे। आगे देखते हैं, crest and trough in transverse stationary waves and center of their compression and rarefaction in a longitudinal waves occur alternatively at definite places and do not advance. Cup याद है आपको? कप के अंदर चाय ले लीजिए और इस कप को किसी टेबल में बना, टेबल में रख करके टेबल को घिसटाइए, टेबल को घसीटिए, समझ गए? तो आप देखेंगे यहां पर जो पीक्स बनेंगे, लहरें बनेंगी, ये उसी उसी जगह पर छर्र ऐसे हिल्लोरे मार करके बनेगी वहीं पर। ये नहीं कि ये कहीं यहां चलेगा या यहां चलेगा, ठीक है ना। ये जो छल्ले बनेंगे वहीं पर ये रहेंगे और अपनी जगह से दूसरी जगह नहीं जाएंगे, ये बिल्कुल छर्रे स्टेशनरी रहेंगे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? आपने बहुत माइन्यूटली ऑब्जर्व किया हो, महसूस कीजिएगा। का गिलास में पानी ले लीजिए, स्टील के गिलास में, और एक टेबल में रख लीजिए। अब उस टेबल को खसकाइए आप, तो आप देखिएगा वहाँ पर गोल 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 छल्ले बनेंगे पानी के ऊपर, उनमें वेव्स थोड़ा ऊपर उठती हुई आपको दिखाएँगी, कुछ जगह ऊपर उठेंगी और कुछ जगह नीचे जाएँगी, ठीक है जी, और वो वहीं पर रहेंगी।
यस जैसे पॉन्ड में वो पत्थर मारते तब
वो देखिए वो तो चलती है वेव, पत्थर मारने पर वेव वहाँ पे स्टैंडिंग वेव नहीं है, वो प्रोग्रेसिव वेव है। पॉन्ड में जब आप पत्थर मारते हैं तो आपको ये छल्ला आगे की तरफ मूव करता दिखाई देता है, हाँ ये फैलता रहता है, मगर क्योंकि पाउंड की बाउंड्री नहीं होती एक तरीके से, मगर यदि आप कप के अंदर करेंगे तो वो मूव करता नहीं दिखाई देगा, वो वहीं पर उठेगा और वहीं पर बैठ जाएगा, समाप्त हो जाएगा, वहीं पर बैठेगा।
जैसे फैलता रहता है। यस लूप टाइप का है
अरे सिंपल है यार, गिलास लो, गिलास में पानी भरो और जिस टेबल में रखे हुए उसको टेबल को खसकाना शुरू कर देना,
अच्छा वो हिलेगा लेकिन एक ही जगह।
हाँ एक ही जगह पर हिलेगा वो।
अच्छा वो वाला।
क्लियर हो गया? तो वो जो आप बात कर रहे हो पॉन्ड वाली, वो तो प्रोग्रेसिव वेव है। कौन सी वेव है? प्रोग्रेसिव वेव है। तो ये देखिए, crest and trough in transverse stationary wave and center of compression and rarefaction in longitudinal stationary wave occur alternatively at definite places. At definite places. भैया ये बदलते जाते हैं, है ना। एट डेफिनेट वेलोसिटी लिखा था यहाँ पे। एंड do not advance, और do not advance, जो बना था वहीं पर बनेगा, जो बना था वो वहीं पर बनेगा, आगे पीछे नहीं होंगे। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? Any problem? These waves transmit energy in the medium. ये वेव जो होती हैं मीडियम में क्या ट्रांसमिट करती है? एनर्जी। ये देखा था आपने वो पॉन्ड वाली वेव, एनर्जी पत्थर यहाँ पे मारोगे और पूरा जर्क यहाँ तक एंड तक पहुँच जाएगा। क्लियर हुआ? लास्ट में यदि एंड कोने में एक, आ, पेपर होगा तो वो भी हिलने लगेगा क्योंकि एनर्जी ट्रांसमिट हो गई। होती कि नहीं होती है? These waves do not transmit energy in the medium. भाई साहब इसमें मीडियम में क्योंकि जो भी हिल रहा है वहीं पर अपनी जगह पे हिल रहा है, इसलिए मीडियम में कोई ट्रांसमिट एनर्जी नहीं होगी। In these waves all the particle of the medium vibrate about the mean positions and the amplitude of the vibration is same all of them. इस वेव में सबके एम्पलीट्यूड सेम हुआ करते हैं। जैसे ये देखा था आपने, इस वेव में जितने पार्टिकल हुआ करते हैं वो अपनी मीन पोजीशन के about to and fro motion करते हैं और हर पार्टिकल का जो एम्पलीट्यूड होता है वो क्या होता है? सेम होता है। क्लियर हो गया? Same all for them. In these waves all the particle of the medium do not vibrate and do not vibrate and amplitude of the vibration also is not same for all the particle. The amplitude is zero at the nodes and maximum for the anti nodes. देखो भाई समझना पड़ेगा इस लाइन को। वो कप वाला सीन फाइंड करो, ये कप वाले सीन को फाइंड करो, इसके अंदर जो कुछ पैटर्न होंगे जिन पर वाइब्रेशन जो कप के चाय होगी जो आपको ऊपर उठती हुई दिखाई देगी, बिल्कुल ऊपर, और उसके जस्ट वाले आपको बिल्कुल बैठे होंगे। ये ऊपर आपको कोई चीज आपको ऊपर तभी दिखाई देती है जब कोई चीज नीचे होती है। अगर कोई चीज नीचे ना हो तो आप दूसरे को ऊपर समझ नहीं पाएँगे।
नहीं sir.
जैसे ये मैंने बताया है ये और ये, तो आपको ये ऊपर ये वाली चीज क्यों दिख रही? क्योंकि ये चीज नीचे है, इसको समझाने के लिए। बोलिए हाँ या ना?
Yes sir.
क्लियर हो गया? तो इसमें ये जो ये जो होते हैं, कुछ के एम्पलीट्यूड ज़्यादा हुआ करते हैं, कुछ के एम्पलीट्यूड क्या होते हैं ज़्यादा। तो लिखा है in these waves all the particle of the medium do not vibrate, सारे पार्टिकल वाइब्रेट नहीं करते हैं। And amplitude of the vibration also is not same for all the particles. The amplitude is zero for the nodes and maximum for the anti node. जिनके एम्पलीट्यूड ज़्यादा हो उनको बोलते हैं एंटी नोड। क्या बोलते हैं भाई साहब?
Anti
anti nodes. और जिनके एम्पलीट्यूड कम हो उनको हम क्या बोलते हैं?
nodes.
नोड्स। समझ में आ गया? जिनके एम्पलीट्यूड ज़्यादा हो उनको एंटी नोड्स बोलते हैं, और जिनके एम्पलीट्यूड कम होते हैं, जो कम वाइब्रेट करते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? नोड्स। ठीक
Sir amplitude का मतलब वाइब्रेशन होता है।
नहीं यार, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट को एम्पलीट्यूड बोलते हैं। तो मैंने पहली क्लास में बताया था बड़े धूमधाम से कि भैया जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड होता है पार्टिकल का, ये देखो, ये जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड होता है, इसको मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है, इसको हम क्या बोलते हैं? एम्पलीट्यूड। क्लियर हो गया?
Yes sir.
तो जब आप स्टेशनरी वेव बनाओगे तो कुछ के तो आपको एम्पलीट्यूड बड़े जबरदस्त दिखेंगे और कुछ आपको बिल्कुल बैठे बैठे दिखेंगे, कुछ नहीं करेंगे।
Yes sir.
Next, in these waves at no instant all the particle of the medium pass through their mean position simultaneously. In these waves at no instant all the particle of the medium pass through their mean position simultaneously. इसमें ऐसी कोई पोजीशन नहीं होती है, ऐसा कोई समय नहीं आता है कि जिसमें सारे पार्टिकल मीडियम के, जिसमें मीडियम के सारे पार्टिकल जो होते हैं एक ही साथ में मीन पोजीशन से जाएँ। क्यों जाएँगे? ये भाई ये वेव प्रोग्रेसिव होती है, तो पहले लपेटे में कोई एक आता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा पार्टिकल, फिर चौथा पार्टिकल, इस तरीके से। मगर इसमें क्या होता है, इसमें डांस बिल्कुल सेम फेज में होता है। आपने देखा होगा जब छल्ला उठा तो सबका उठा, यहाँ पे वाइब्रेशन देखा कि नहीं देखा? यस और नो? जैसे चाय में बिस्किट गिरी तो वो सर्किल जो बना वो हर जगह बराबर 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 एम्पलीट्यूड का बना। बोलिए यस और नो? तो ये सारे के सारे पार्टिकल जो होंगे सेम फेज में गतिमान होंगे। मतलब in these waves all the particle of the medium pass through the mean position simultaneously. Clear है ना? Twice in each time period.
हाँ भाई ट्वाइस तो जाएँगे ही, देख लो क्यों, ये स्टार्ट हुआ, ये देखिए, तो ये पहला और ये दूसरा, मीन पोजीशन को दो बार टच करेंगे, पहली बार और एक दूसरी बार। क्लियर हो गया? थोड़ा सा लर्निंग फैक्ट है, इसको पढ़ना पड़ेगा आपको, और बाकी यदि आपको मास्टरी करनी है इस चैप्टर में तो आपको तो रिकमेंड करूँगा कि आपको एस एल अरोरा बुक लगानी पड़ेगी, अगर आपको बहुत भयंकर वाला नॉलेज इसमें गेन करना है तो। अभी के लिए इसमें इतना काम चलाना पड़ेगा। तो in these waves all the particle of the medium pass through their mean position simultaneously twice in each time period. एक टाइम पीरियड में कितने बार? दो बार। एक टाइम पीरियड में कितने बार? दो बार। आप समझिए ना, साइमल्टेनियसली मतलब एक साथ। तो ये जितने पार्टिकल ने डांस किया था ये अलग-अलग किया था कि एक साथ किया था? बोलिए भाई। चाय में जैसे ही आपका बिस्किट टूट करके गिरा था तो एक साथ डांस किया था, बस यही तो है भाई। समझ में आ गया ना? यस। अगला क्वेश्चन आपको ऊपर क्वेश्चन नंबर 3 दिखाई दे रहा है, जिसमें लिखा हुआ है write the characteristics of the stationary wave. जो नीचे आपने पढ़ा है वही उसको ऊपर को डेफिनेशन फॉर्म में लिखना है। ये पूरी स्टेशनरी वेव के बारे में बात है कि स्टेशनरी वेव की कैरेक्टरिस्टिक्स कैसी होती है। तो आपको वही कन्फाइंड वेव दो बाउंड्री के बीच में चाय का प्याले वाले सिस्टम को ध्यान में रख करके इसको आप एक बार पढ़ेंगे, एक एक लाइन पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए पढ़ते हैं इसको, आप लोग पढ़िए। पहला पॉइंट तो आपको क्लियर है कि these waves do not advance in medium. आपने देखा था कि ये मीडियम में चलती नहीं है, एक ही पॉइंट पर बनती हैं, अपनी अपनी जगह पर ये बनती हैं और वहीं पर समाप्त हो जाती हैं। बोलिए ऐसा नो, इसलिए इनका नाम पड़ गया स्टैंडिंग वेव।
Yes sir.
क्लियर है ना?
Yes.
सेकंड, क्या इसमें कोई एनर्जी ट्रांसफर होती मीडियम में?
नहीं।
नहीं, ये तो मैंने पहले ही बता दिया।
Yes yes.
पढ़ दीजिए भाई, no energy.
No energy is transferred by these waves because the flow of energy at any point of the medium in one direction due to incident wave is the same as the flow of energy at that point in opposite direction due to reflected wave.
बिल्कुल सही बात है। यहाँ पर देखिए, मैंने बताया था कि इस पर जो वेव बनती हैं वो दो, जैसे आपने यहाँ पर कोई जर्क दिया तो यहाँ से जो डिस्टरबेंस जाएगा वो लौट करके आएगा, ठीक है ना। तो जितनी वेव बनेगी, जितनी एनर्जी क्रिएट होगी, उतनी एनर्जी यहाँ से लौट करके निगेटिव डायरेक्शन में उसको कैंसिल कर देगी। इसलिए वो एनर्जी उसी पॉइंट पर समाप्त हो जाती है, वो एनर्जी इस मीडियम में ट्रांसफर नहीं करती है। क्लियर हो गया? तो ये लिखा हुआ है no energy is transferred by these wave because the flow of energy at one point, at any point on the medium in one direction due to the incident wave is same as the flow of energy at that point in the opposite direction. तो दोनों तरफ की एनर्जी कैंसिल हो गई। डन। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, जो तीसरा पॉइंट है वो तो डेफिनेशन है स्टेशनरी वेव की, पूरी पूरी डेफिनेशन है कि भाई एक तरफ से वेव आ रही थी, वो लौट करके गई तो दूसरी वेव बन गई, तो आने वाली वेव और जाने वाली वेव एक दूसरे से टकरा गई, तो कौन सी वेव क्रिएट हो गई? स्टैंडिंग वेव। कौन सी वेव क्रिएट हो गई? स्टैंडिंग वेव। तो यही लिखा है, to produce these waves the presence of bounded medium is necessary because the wave travelling in such a medium after being reflected from the boundary produce an identical wave moving in opposite direction. As a result, superposition of incident and reflected wave, the stationary wave is produced. The stationary waves cannot be produced in vacuum or unlimited medium. मैंने बताया था ना, जैसे इन्होंने बोला था अभी गलती से कि सर हम तालाब में पत्थर मार दें, अरे भैया वो अनलिमिटेड मीडियम है। क्या है वो?
Unlimited
unlimited मीडियम है, है ना।
Yes sir.
तो वहाँ पर आप, अ, नहीं कल्पना कर सकते हैं कि वहाँ पर स्टेशनरी वेव प्रोड्यूस हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट पढ़ेंगे। देखिए ये जो डेफिनेशन है आपको इसको अच्छे से समझिए। In these wave certain point are in the medium at rest. कुछ पॉइंट होते हैं इस वेव्स में जो वेव बनेगी कि कुछ पॉइंट होंगे जो बिल्कुल रेस्ट में होंगे, मतलब उनमें अप एंड डाउन की भी मूवमेंट नहीं होगी। ये मान लीजिए अप एंड डाउन वाला पॉइंट है और इसके चारों तरफ सराउंडिंग में ये जो पॉइंट है ये बिल्कुल रेस्ट में है। तो ये जो पॉइंट्स कहलाएँगे इनको आप क्या बोलोगे?
Nodes.
नोड्स। और ये जो मूव करेंगे इसको बोलोगे एंटी नोड्स।
Antinodes.
यस, तो these point are called nodes. These point are situated at equal distance. अब देखो जैसे ये वाला नोड बन रहा, ये वाले नोड बन रहे हैं ना, इसके बाद फिर से एक एंटी नोड आएगा, डुग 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 डुग, फिर इसके बाद फिर से एक नोड आएगा इस तरीके से, समझ रहे हो?
Yes.
हाँ, तो फोर्थ पॉइंट कंप्लीट हो गया।
Yes sir.
चलिए next, the displacement of the point.
The displacement of the point in between two consecutive nodes is maximum as compared to other points. These points are called antinodes. In longitudinal stationary waves, there is no change in pressure and in density at antinodes.
हाँ देखिए, the displacement of the point between two consecutive nodes is maximum compare to the other point between two consecutive node. देखिए ये एक नोड है और ये एक नोड है, क्लियर है? इनके बीच में सबसे ज्यादा दूरी होगी। अगर आप नोड से एंटी नोड के बीच की दूरी देखोगे तो वो कम होगी, बट आप नोड से लेके नोड के बीच की दूरी देखोगे तो वो क्या होगी? ज्यादा होगी, ठीक है ना, As compare to other points.
Yes sir.
तो ठीक है, कह रहे हैं कि नोड, नोड से लेके नोड के बीच की दूरी, अ, सबसे ज़्यादा होगी, ठीक।
Yes sir.
दूसरा, अ, ये हो गया जो नेक्स्ट पॉइंट पढ़िए, द डिस्टेंस, मैं पढ़ देता हूं, the distance between two consecutive node और between two consecutive anti node is lambda by two.
Yes sir. Lambda by 2.
The distance between two consecutive nodes और between two consecutive anti node is lambda by two. दो लगातार नोड और एंटी नोड के बीच की दूरी जो होगी वो लैम्डा बाई टू होगी, ठीक है।
Lambda
The distance between a node and its neighbouring anti node is lambda by four. अब आप इस चीज को ऐसे समझिए, ये देखिए, ये लेस डिस्प्लेसमेंट है, कम से कम डिस्प्लेसमेंट है, यानी ये जीरो है, बोलिए हाँ है ना।
Yes, sir.
और ये हाई डिस्प्लेसमेंट है यहाँ पर, बोलिए हाँ है ना। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी मैंने शुरुआत में आपको क्या बताई, बोलिए lambda by four, lambda by four.
Four.
अब ये देखिए यहाँ गया और इसके बाद में फिर से आ गया, ये क्या बन गया, नोड, जीरो डिस्प्लेसमेंट। ये भी नोड है और ये भी क्या है, Node है।
No.
तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी क्या होती है, lambda by two, lambda by two.
Two.
बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, है ना।
Yes, sir.
चलिए अगला,
Except at nodes, all the particles of the medium vibrates, but the amplitude of vibration of the particles are different.
Hmm,
The amplitude of the vibration is zero at the nodes and maximum at the antinodes.
हाँ, एक्सेप्टेड नोड्स, नोड्स के अलावा कोई पार्टिकल मूव नहीं करते हैं, सॉरी नोड्स के अलावा सारे पार्टिकल मूव करते हैं। एक्सेप्टेड नोड्स, ये देखिए जीरो डिस्प्लेसमेंट का पार्टिकल है। All the particle of medium vibrate but amplitude of the vibration of the particle are different. The amplitude of the vibration is zero at the node and maximum at antinode. Antinode पर जो वाइब्रेशन होता पार्टिकल का वो क्या होता है, मैक्सिमम होता है, ठीक है ना।
Maximum. Yes.
Next, all the particles,
All the particles between two consecutive nodes vibrate in the same phase, therefore they reach simultaneously through their equilibrium positions.
ये तो पता आपको ये वाली बात है कि भाई चाहे दो नोड हो चाहे एंटी नोड हो, उनके पार्टिकल जो होंगे, all the particle between two consecutive node vibrate in same phase. ये जो पार्टिकल है, ये एक पार्टिकल है, ये पार्टिकल है, या नोड पे बैठे हुए particle, all the particle between two consecutive node, जितने भी नोड हैं, जैसे ये देखिए इस डायग्राम में देखिए, एक नोड यहाँ पर ये था, एक नोड यहाँ पर ये था, ठीक है ना। तो ये क्या होंगे, सारे पार्टिकल इसके सेम फेज में होंगे, सारे पार्टिकल क्या होंगे, सेम फेज में, एक जैसे मूव करेंगे। ऑल द पार्टिकल बिटवीन, ये हुई। और next, at any instant the particle of the both sides of the node are mutually opposite phase, but particle of both side of anti nodes are in same phase. At any instant particle of the both side of node are in mutually opposite phase. ये थोड़ा सा मैं आपको जब बुक पढ़ाऊंगा तब मैं आपको क्लियर कर पाऊंगा। नेक्स्ट है all the particle of medium pass through their mean position simultaneous. ये तो मैंने पहले ही बता दिया कि जितने भी मीडियम के पार्टिकल होते हैं ये साइमल्टेनियसली ट्वाइस, एक पीरियड में दो बार अपनी मीन पोजीशन को क्रॉस करते हैं, ठीक है। तो ये स्टैंडिंग वेव के बारे में सारी बातें हो गई।